आप सभी को नमस्कार। आपकी सफलता ही मेरा मिशन है। GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। प्यारे बच्चों, आप सब तो जानते ही हैं कि आपके अपने चैनल इस GYANKOSH Education से आपका कंप्लीट कोर्स तैयार करवाया जा रहा है। गद्य, काव्य, संस्कृत, शब्द रूप, धातु रूप, रस, छंद, अलंकार, यानी ए टू जेड सारा का सारा सिलेबस यहाँ से अपलोड हो रहा है। विशेष करके 2022 की जो परीक्षा होने वाली है, बोर्ड परीक्षा, उसको ध्यान में रखते हुए और कोविड नाइन्टीन की वजह से जो कोर्स कट चुका है, तीस प्रतिशत कोर्स जो कट चुका है, उसको हटा करके जो पाठ आपको पढ़ना है उसका वीडियोस आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, ठीक है ना। इसके पहले बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, आप वहां से देख सकते हैं। आज हम लोग बापू के प्रति ये जो पाठ है इसका हम लोग विस्तार से अध्ययन करेंगे। सुमित्रानंदन पंत जी का ये कविता है और इसके पहले का अगर मेरे चैनल से वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबका लिंक दिया हुआ है, आप वहां से उनसे वीडियोस को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आइए हम लोग शुरू करते हैं। यह जो इस कविता में पंत जी ने बापू के प्रति एक तरह से श्रद्धांजलि अर्पित किए हैं और उनका मानव जीवन में जो योगदान रहा है, मानवता के लिए जो योगदान रहा है और वह किस तरह समर्पित होकर के समस्त मानव जाति का कल्याण किए, उसी के बारे में वर्णन किया गया है, ठीक है ना। आइए देखिए, हम लोग सीधे आते हैं टॉपिक पर। तुम मांसहीन तुम रक्तहीन है अस्थि शेष तुम अस्थिहीन, तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा केवल है चिर पुराण है चिर नवीन, तुम पूर्ण इकाई जीवन की जिसमें असार भव शून्य लीन, आधार अमर होगी जिस पर भावी की संस्कृत समासीन। तुम मांस तुम ही हो रक्त अस्थि निर्मित जिसमें नौ युग का तन, तुम धन्य तुम्हारा निस्व त्याग हे विश्व भोग का वर साधन, इस भस्म काम तन की रज से जग पूर्ण काम नव जीवन, बीनेगा सत्य अहिंसा के ताने बाने से मानवपन। सुख भोग खोजने आते सब आए तुम सत्य, आए तुम करने सत्य खोज, जग की मिट्टी के पुतले जन तुम आत्मा के मन के मनोज। जड़ता हिंसा स्पर्धा में भर चेतना अहिंसा नम्र ओज, पशुता का पंकज बना दिया तुमने मानवता का सरोज। आइए देखिए, अर्थ देखिए। कहते हैं कि हे बापू, तुम मांसहीन हो। मैंने मांसहीन का मतलब तुम बहुत दुबले पतले हो, तुम्हारे शरीर में केवल अस्थि मात्र ही बचा हुआ है, तुम मांस, तुम्हारे सारे मांस गल चुके हैं, बहुत दुबली पतली तुम्हारी काया है। तुम रक्तहीन, तुम रक्त से हीन भी दिखते हो। हे अस्थि शेष, तुम्हारा अस्थि शेष दिखता है, तुम अस्थिहीन। और ऐसा लगता है, एक क्षण तो ऐसा भी लगता है कि बापू कि तुम अस्थिहीन हो, माना तुम्हारे शरीर में अस्थि भी दिखाई नहीं देती है। लेकिन तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा केवल, लेकिन तुम्हारी आत्मा शुद्ध है, प्रबुद्ध है, माने तुम शुद्ध और प्रबुद्ध आत्मा वाले हो। कहने का तात्पर्य है कि कहते हैं पंत जी कि आप भले ही दुबले पतले दिखते हैं, हे बापू आप भले दुबले पतले दिखते हैं, आप मांसहीन लग दिखते हैं, आप रक्तहीन दिखते हैं, केवल आपके शरीर में अस्थि मात्र ही शेष बचा हुआ है, और आप बिल्कुल लगता है कि कभी कभी ऐसा लगता है कि आपके शरीर में अस्थियां भी नहीं हैं, लेकिन आपकी आत्मा शुद्ध और बुद्ध है, माने आपकी आत्मा शुद्ध है और प्रज्ञा से युक्त है। हे चिर पुराण और चिर नवीन, ये दोनों को लेकर के साथ साथ चलते हैं, मतलब आपके आचरण में प्राचीन पुरातन संस्कृति, पुरातन धर्म जो है वह भी है, और जो नयापन है, जो नए जीवन के लिए, मतलब एक तरह से वर्तमान समय के लिए जो संस्कृत और सभ्यता या जिस तरह से विज्ञान के द्वारा हम उन्नति कर सकते हैं, यह नवीन चेतना भी आपके अंदर है। मतलब आपके अंदर नवीन और पुरानी यह हर प्रकार की सामाजिक और आध्यात्मिक चेतना विद्यमान है। इसका तात्पर्य ये होगा। तुम पूर्ण इकाई जीवन की, पंत जी कहते हैं कि हे बापू तुम जीवन की पूर्ण इकाई हो, यानी तुम्हारा जीवन एक संपूर्ण जीवन है। तुम तुम मतलब एक तरह से जीवन का एक अपने आप तुम एक ऐसे व्यक्तित्व हो कि जो समस्त जीवन को संचालित करने के कारक हो तुम, जिसमें असार भव शून्य लीन, और तुम असार माने तत्वहीन, तत्वहीन का तात्पर्य यूं कह सकते हैं नश्वर, भव शून्य, तुम इस भव मन होता संसार, शून्य मन होता आकाश, तुम इस असार संसार मतलब ये जो जो नश्वर संसार है इसके शून्य में तुम लीन हो गए हो, लेकिन वास्तविकता ये है कि तुम जीवन की एक संपूर्ण इकाई हो। अर्थात ये कि हे बापू तुम हमारे बीच में नहीं हो, तुम दुनिया छोड़ चुके हो, तुम इस भव शून्य में लीन हो गए हो, लेकिन आज जो तुम एक सत्य और अहिंसा का एक आधार स्तंभ दे दे गए हो इस मानवता के लिए, वह मानव जो है उस पर चल करके वह अपने जीवन का अंतिम लक्ष्य प्राप्त कर सकता है। इसलिए तुम जीवन की परिपूर्ण इकाई हो। आगे देखिए, आधार अमर होगी जिस पर भावी संस्कृत समाचीन। कहते हैं बापू, जो तुम सत्य और अहिंसा का एक आधार दे चुके हो मानवता के लिए, वह एक अमर आधार बन जाएगी। किसकी? भावी संस्कृत, भावी की संस्कृत समाचीन, मतलब जो आने वाली जो संस्कृति है, जो आने वाली हमारी पीढ़ी है, वह पीढ़ी उस पर आसीन होगी, प्रतिष्ठित होगी। समाचीन में प्रतिष्ठित होना, आसीन होना, ठीक है ना। यह आने वाली जो पीढ़ी है उसकी संस्कृत और सभ्यता कहाँ से मिलेगा? जो तुम एक आधार दे चुके हो, अमर आधार दे चुके हो सत्य और अहिंसा का, वही जो है उसका एक प्रतिष्ठित आधार भूमि बनेगा। क्लियर हो गया? आगे देखिए, अगर कहीं कोई दिक्कत हो तो हमें कमेंट करके बता दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से आपको कंप्लीट कोर्स मिल रहा है। और पहले से हमारे चैनल पर हैं और वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। आगे देखिए, तुम मांस तुम ही हो रक्त अस्थि निर्मित जिससे नवयुग का तन, तुम धन्य तुम्हारा निस्व त्याग है विश्व भोग का वर साधन। अर्थ देखिए, कहते हैं कि हे बापू, पंत जी कहते हैं बापू, तुम जो है आने वाली जो पीढ़ी है, आने वाली जो पीढ़ी है, आने वाली जो संस्कृत और सभ्यता है, उसके तुम मांस के रूप में हो, मतलब उसके तुम शरीर के रूप में तुम उसको निर्माण करोगे। तुम ही रक्त अस्थ, तुम ही उसके रक्त बनोगे। अपने जो सिद्धांत प्रतिपादित कर दिया है, आने वाली पीढ़ी अगर एक मानव के रूप में उसको कहा जाए, संस्कृति और सभ्यता की बात किया जा रहा है, अगर संस्कृति और सभ्यता एक मानवीय रूप अगर धारण करे तो तुम उसके मांस बनोगे, तुम ही रक्त बनोगे, तुम ही उसकी अस्थियां बनोगे। निर्मित जिससे नवयुग का तन, जो नए युग का जो शरीर बनेगा, नए युग का जो नया तन बनेगा, जो शरीर बनेगा, उसका निर्माण जो है तुम्हारे मांस से, तुम्हारे रक्त से और तुम्हारी अस्थियों से होगा। अर्थात जिस सिद्धांत को तुम प्रतिपादित कर दिए हो, उस सिद्धांत के आधार पर ही नए युग का निर्माण होगा। क्लियर हुआ? आगे बढ़िए। तुम धन्य तुम्हारा निस्व त्याग है विश्व भोग का वर साधन। कर यह संसार जो है यह श्रेष्ठ भोग का साधन है, भोग विलास का साधन है। यहाँ लोग आते हैं धन दौलत वैभव इकट्ठा करने के लिए, यहाँ लोग श्रेष्ठ साधन को प्राप्त करने के लिए आते हैं, लेकिन कहते हैं कि हे बापू, तुम्हारा निस्वार्थ त्याग, तुम निस्वार्थ भाव से इस दुनिया में रहे, इस दुनिया को मतलब अपना पूरा तन समर्पित कर दिए और तुम अपना जो जीवन जिए।
बिल्कुल निस्वार्थ भाव से जिए, इसलिए तुम धन्य हो। आगे कह, कहते हैं, इस भस्म काम तन की रज से जग पूर्ण काम नव जीवन, नव जग जीवन। करे जो नया जग जीवन है, जो नया जो ये संसार का जो निर्माण होना है, जो इस जग का पूर्ण काम है, इस भस्म काम तन की रज से तुम जो है कामना के भस्म से अपने तन की रज, अपने शरीर के रज से, अपने शरीर के रज माने समझते हैं राख या मिट्टी, ठीक है ना, अपने शरीर की रज से तुम अपने कामना, तुमने शरीर की रज से इस संसार को पूर्ण पूर्ण काम दिए हो और एक नया जग जीवन प्रदान किए हो। इसका अर्थ थोड़ा सा दूसरे ढंग का, इसको थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे। इसका तात्पर्य है कि काम भस्म माने तुम अपने कामना को क्या कर चुके हो, भस्म कर चुके हो। इच्छा, लिप्सा, इसका मतलब हुआ हे बापू तुम अपने कामनाओं को, तुम सभी अपने लिप्साओं को, अपने सभी लालच को क्या कर दिए हो, भस्म कर चुके हो। और तन की रज से तुम पूरे मानवता के लिए, संपूर्ण मानवता के लिए अपने शरीर को तुमने न्यौछावर कर दिए। तो अपने तन की रज से, अपने शरीर के राख से तुम क्या किए हो, नौ जग जीवन का निर्माण किए हो। और यह जग जो है, ये जो पूर्ण काम है, जो संपूर्ण कामना से युक्त यह संसार है, इस संसार का तुम नया निर्माण किए हो अपने तन की रज से, अपने शरीर के राख से, अर्थात तुम संसार के ही लिए अपना सारा जीवन समर्पित कर दिए। आगे देखिए, कहीं कोई दिक्कत होगा तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। बीनेगा सत्य अहिंसा के ताने बाने से मान मानवपन। और कह रहे कि जो आगामी जो पीढ़ी है, जो आने वाला जो संसार है, आने वाले जो लोग हैं इस संसार के, यह तुम्हारे सत्य और अहिंसा के धागे से मानवता का ताना बाना बुनेगा। मतलब जो मान जो मानवीय एकता है सारे संसार में, पूरे विश्व में, मानवीय एकता के ताने बाने कैसे बिना जाएगा? सत्य और अहिंसा के धागे से बिना जाएगा। अर्थात तुमने जो सत्य और अहिंसा का सिद्धांत प्रतिपादित कर दिया है ना, उसके आधार पर पूरे विश्व में एक मानवता की स्थापना किया जा सकता है। क्लियर हो गया? कहीं कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। अगर हमारा पढ़ाना अच्छा लग रहा हो, सब कुछ समझ में आ रहा हो, तो कमेंट करके अवश्य बताएंगे कि हमें इसमें कुछ सुधार करना है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आ रहा है तब भी, नहीं आ रहा है तब भी, कहीं कोई दिक्कत है तब भी आप कमेंट करके अवश्य बताएंगे। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते चलिए।
आगे देखिए, सुख भोग खोजने आते सब आए तुम करने सत्य खोज, जग की मिट्टी के पुतले जन तुम आत्मा के मन के मनोज। कहते हैं कि हे बापू, इस संसार में सभी लोग सुख भोगने के लिए, सुख भोग खोजने के लिए, माने सुख का भोग खोजने के लिए, अर्थात एक सुख समृद्धि धन दौलत खोजने के लिए इस संसार में सभी लोग आते हैं। लेकिन तुम क्या करने आए हो? आए तुम करने सत्य खोज, लेकिन तुम इस दुनिया में सत्य का खोज करने के लिए आए हुए हो। क्लियर हो गया ना? आगे देखिए, जग की मिट्टी के पुतले जन तुम आत्मा के मन के मनोज। करें यह जो पुतले मतलब ये जो लोग हैं ना, संसार के जो लोग हैं ना, यह इस जग के जो लोग हैं, जग के जो जन हैं, यह क्या है? मिट्टी के पुतले हैं। क्लियर हुआ ना? इस संसार के जो लोग हैं यह क्या है? मिट्टी के पुतले हैं। और तुम आत्मा के और मन के मनोज हो, लेकिन तुम आत्मा के और मन के, तुम दोनों के मनोज। मनोज का मतलब होता है कमल, कमल का तात्पर्य होता है श्रेष्ठ। यहाँ एक अर्थ ये भी होगा। अब मनोज का दूसरा एक अर्थ होता है कामदेव। क्या अर्थ होता है? कामदेव। कामदेव का मतलब क्या होता है? मन धन उज, जो, जो स्वयं मन से उत्पन्न हो, जो मन से स्वयं उत्पन्न हो जाए, मन से उत्पन्न हो जाए, उसको कहते हैं कामदेव। तो इसका दोनों अर्थ ले सकते हैं। कमल का मतलब श्रेष्ठ से उसका अर्थ है, तब भी इस, इसका अर्थ यहाँ से सही हो जाएगा, और कामदेव से लेते हैं तब भी उसका अर्थ सही हो जाएगा। कहने का तात्पर्य है कि हम दोनों अर्थ इसलिए आपको बता दे रहे हैं कि कहीं आपको कोई दिक्कत ना हो। कहते हैं कि हे बापू, तुम आत्मा और मन के कामदेव हो, तुम स्वतः उत्पन्न हो, तुम्हारी आत्मा, तुम्हारा मन, तुम्हारा मतलब ये चरित्र स्वभाव इतना श्रेष्ठ है कि जो भी विचार तुम्हारे मन में उत्पन्न होते हैं वह एक मानवता के कल्याण के लिए ही होते हैं। एक अर्थ ये भी हो सकता है, या यह दूसरा अर्थ ये हो सकता है कि संसार के सभी लोग मिट्टी के पुतले हैं, मतलब वह अज्ञानी हैं, वह श्रेष्ठतम नहीं है, लेकिन तुम्हारी आत्मा, तुम्हारा मन कमल के तरह से श्रेष्ठ है, कमल के तरह से उत्तम है। ठीक है, दोनों अर्थ में आपको बता दिया। आगे देखिए, जड़ता हिंसा स्पर्धा में भर चेतना अहिंसा नम्र ओज, पशुता का पंकज बना दिया तुमने मानवता का सरोज। कहते हैं कि बापू, तुम जड़ता हिंसा स्पर्धा में जो भरा हुआ संसार सकते हैं, ठीक है ना, मूर्खता भावना स्पर्धा में, ठीक है ना, तो कहते हैं मूर्खता हिंसा और दिए हो नम्र का, और स्पर्धा में नम्रता भर दिए हो। अपने चेतना अहिंसा और नम्रता के प्रकाश से उस पर विजय प्राप्त कर लिए हो या उसको नष्ट कर दिए हो। आगे देखिए, पशुता का पंकज बना दिया तुमने मानवता का सरोज। जो पशुता का पंकज बने हुए थे, अब देखिएगा इसका भाव समझिएगा, कहाँ इसका भाव है, कहाँ इसका अर्थ है, क्या उसका बिंब है, इसको थोड़ा समझने का प्रयत्न करेंगे। करें हर व्यक्ति पंकज है। पंकज का मतलब कीचड़ से उत्पन्न होता है लेकिन सबसे श्रेष्ठ होता है कमल, ठीक है ना। तो कह रहे हैं कि संसार के सभी मानव पंकज कमल जैसे श्रेष्ठ हैं, लेकिन कुछ के अंदर पशुता का भाव आ जाता है। तो पशुता का भाव आ जाता है तो वही राक्षसी प्रवृत्ति हो जाती है। तो कह रहे हैं कि जिसके अंदर जो पंकज थे, जो मानव श्रेष्ठ, जो श्रेष्ठ मानव थे, वह पशुता में जकड़ गए थे, अर्थात उनकी पशु प्रवृत्ति हो गई थी। तुमने अपने सत्य और अहिंसा के सिद्धांत से, उसके तेज से, उसके ओज से मानवता का सरोज बना दिया। जो पशुता का सरोज था, यानी पशुता का जो कमल था, उसको तो मानवता का कमल में बदल दिया। मतलब उसके अंदर पशुता का भाव नष्ट कर दिया, उसके अंदर मानवता का भाव जागृत कर दिया। क्लियर हुआ ना? चलिए, कहीं कोई दिक्कत होता आप कमेंट करके अवश्य पूछ लीजिएगा। आइए देखिए। <clears throat> पशुबल की कारा से जग को दिखलाई आत्मा की विमुक्ति, विद्वेष घृणा से लड़ने को सिखलाए दुर्जय प्रेम युक्ति, बरश्रम प्रसूति से की कृतार्थ तुमने विचार परिणित उक्ति, विश्वानुरक्त है अनासक्त सर्वस्व त्याग को बना मुक्ति। आगे देखिए अर्थ। कहते हैं कि हे बापू, पशु बल की कारा से जग को, कारा माने होता है कारागार कह सकते हैं, बंधन कह सकते हैं, रुकावट कह सकते हैं, सलाखों, सलाखा जो जेल का जो सलाखा होता है उसको कह सकते हैं। कई अर्थ इसका होता है, तो इसको कारागार से समझ सकते हैं। जो पशु बल की कारागार, जो संसार में पशुता का माहौल था, माने पाशविक बल से इस संसार के लोगों को जिन लोगों ने प्रताड़ित कर रखा था या कर रहा था, माने जिसके अंदर शक्ति थी, जिसके पास शक्ति थी, सामर्थ्य था, अपने सामर्थ्य के बल पर वह पशु पशुबल के रूप में, माने क्रूरतापूर्वक इस संसार के लोगों को एक कारा में, एक कारागार में डाल दिया था। दिखलाई आत्मा की विमुक्ति, तुमने उस आत्मा की विमुक्ति कैसे हो सकती है, आत्मा कैसे इस कारागार से मुक्त हो सकता है, ऐसा रास्ता तुमने दिखला दिया। क्लियर हो गया ना? यानी कि हम निराश हो गए थे, हताश हो गए थे, हमको लग रहा था कि अब हम गुलामी की ही जिंदगी जीवन भर जिएंगे, ऐसा लग रहा था। और ऐसा लग रहा था कि हमारे भाग्य में कभी स्वतंत्रता, आज़ादी ऐसा कुछ है ही नहीं। तो ऐसे लोग जो पशु बल से संसार के लोगों को एक कारागार में डाल दिए थे, ऐसे लोगों को तुम आत्मा की विमुक्ति का रास्ता दिखाया। विद्वेष घृणा से लड़ने को, आगे देखिए कह रहे हैं विद्वेष घृणा से लड़ने को सिखलाई दुर्जय प्रेम युक्त। कह रहे हैं द्वेष और घृणा से लड़ने के लिए तुमने प्रेम युक्ति यानी प्रेम का जो अस्त्र अपनाने की बात कही, और इस यह अस्त्र क्या है? दुर्जय है। प्रेम का अस्त्र जो है, प्रेम का अस्त्र दुर्जय, इस पर विजय नहीं प्राप्त किया जा सकता है। इस अस्त्र से तुमने घृणा और विद्वेष से लड़ने की बात बताई, लड़ने की बात सिखलाई। क्लियर हो गया ना? कहते हैं हे बापू, तुम प्रेम के अस्त्र से, प्रेम के हथियार से घृणा को और द्वेष को लड़ने की बात बताई, क्योंकि प्रेम एक ऐसा अस्त्र है जो दुर्जय है, जिस पर कभी विजय नहीं प्राप्त किया जा सकता है। मतलब इसके द्वारा हम किसी भी चीज पर विजय प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन प्रेम अजेय है। ठीक है, आगे देखिए, वरश्रेष्ठ प्रसूति से की कृतार्थ तुमने विचार परिणित उक्ति। कह रहे हैं कि अपने वर मन होता है श्रेष्ठ, श्रम मन होता है परिश्रम, प्रसूति मन उत्पन्न, अपने परिश्रम से उत्पन्न किए हुए सत्य और अहिंसा को, चूंकि सत्य और अहिंसा की खोज किए थे बापू ना, तुम सत्य और अहिंसा को अपने परिश्रम से जो तुमने उसे उत्पन्न किया था, जन्म दिया था सत्य और अहिंसा को, उससे तुम पूरे संसार को क्या कर दिए? कृतार्थ कर दिए। पूरे संसार पर तुमने एक उपकार कर दिया। उस अस्त्र को देकर, सत्य और अहिंसा के सिद्धांत को प्रतिपादित करके तुम पूरे संसार को कृतार्थ कर दिए। तुमने विचार, तुमने विचार परिणित उक्ति, और अपने विचार से, जो उक्ति मन होता है कथन, परिणित मन बदल दिया, तो अपने विचार से अनेक प्रकार के मन विचार और कथन से पूरे संसार को परिणित कर दिया, बदल दिया। माने पूरे संसार के विचार को जो विद्वेष घृणा से जकड़े हुए थे, पशुता के का माहौल उनके अंदर था, मतलब पशु प्रवृत्ति उनके अंदर थी, तुम अपने विचार से, अपने उक्तियों से उन सभी को क्या कर दिया? परिणित कर दिया। विश्वानुरक्त, जो विश्व में अनुरक्त थे, जो केवल भोग विलास में अनुरक्त थे, उनको तुमने क्या कर दिया? अनासक्त बना दिया। मतलब जो भोग विलास की लिप्सा में लगे हुए थे उनको तुम सन्यासी के तरह से जीवन जीने की कला सिखा दी। सर्वस्व त्याग को बना मुक्ति, और, और तुम मुक्ति का धाम किसे बनाया? मुक्ति का धाम तुम बनाया सर्वस्व के त्याग को। तुम लोगों को बताया कि मुक्ति तुम्हारी तभी हो सकती है जब तुम अपने सर्वस्व का त्याग करोगे, माने त्याग में ही मुक्ति छिपी हुई है। ऐसा सिद्धांत तुम इस संसार को दिए हो, और इस दुनिया के लोग, संसार के लोग अगर मुक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो उनको अपना सर्वस्व त्याग करना पड़ेगा, और सर्वस्व जो त्याग कर देते हैं उनको मुक्ति मिल जाती है। आगे देखिए, अगर कहीं कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके बता दीजिएगा। और आप वीडियो को अगर अच्छा लगता हो तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए इस चैनल को। आगे देखिए, उर के चरखे में कात सूक्ष्म, युग युग का विषय जनित विषाद, गुंजित कर दिया गगन जग का, भर तुमने आत्मा का निनाद, रंग रंग खद्दर के सूत्रों में नवजीवन आशा स्पृहा लाद, मानवीय कला के सूत्रधार हर लिया यंत्र कौशल प्रवाद। चलिए अर्थ देखिए, कहते हैं कि हे बापू, उर के चरखे में कात, तुम अपने हृदय के चरखे में सूक्ष्म माने होता है सूत धागा, जो नहीं धागा काटा जाता है वही कहते हैं। कहते हैं कि तुम अपने हृदय रूपी चरखे में जो तुम सूत का काते हो, युग युग का विषय जनित विषाद, वह युग युग का विषय जनित जो विषाद है, विषय जनित विषाद का मतलब क्या हुआ? जो भोग लिप्सा से उत्पन्न जो दुख है, दुख का सबसे बड़ा कारण क्या है? भोग लिप्सा, लालच, स्वार्थ, यही सब तो विषाद का कारक है, कष्ट का कारक, दुख का कारक है। कह रहे हैं तो युगों युगों से जो विषय जनित विषाद था, जो भोग लिप्सा के कारण उत्पन्न जो दुख था, गुंजित कर दिया गगन, गगन जग का, और जिसे पूरे संसार, इसको तुम क्या कर दिए, अपने उस उर के चरखे के धाग, मतलब जो उर के चरखे माने हृदय रूपी चरखे से जो तुमने सत्य और अहिंसा का सूत काटा है, जो तुम धागा बनाया है, उससे क्या कर दिए हो, युग युग से जो विषय जनित विषाद है उसको समाप्त कर दिए हो, मिटा दिए हो। गुंजित कर दिया गगन में जग का, भर तुमने आत्मा का निनाद। तुमने आत्मा का निनाद माने आत्मा के आवाज से पूरे संसार के गगन को, जगत के गगन को क्या कर दिए, गुंजित कर दिए हो। मतलब जो आत्मा कैसे पवित्र हो सकती है, आत्मा कैसे निर्मल हो सकती है, हम अपने आत्मा को कैसे शुद्ध कर सकते हैं, उस सत्य और अहिंसा के खोज से उसको तुम क्या कर दी, उसकी आवाज़ से, अपने आत्मा की आवाज़ से तुम पूरे संसार को गुंजित कर दिए, संसार के गगन को गुंजित कर दिए हो। की बापू आप जानते हैं एक रूपक है, रूप दिया गया है। करे तुम्हारे हृदय में जो रंग बिरंगी जो खद्दर के सूत्र हैं, तुम उर उर के चरखे से, हृदय रूपी चरखे से जो तुम ये सूत कात रहे हो ना, वह सूत कैसा है? रंग बिरंगी खद्दर का सूत्र है। मतलब तुम, तुम्हारे मन में नए नए गुण, नए नए जो विचार उत्पन्न हो रहे हैं तुम्हारे हृदय में, उन विचारों से संसार को पवित्र कर रहे हो, निर्मल कर रहे हो। और नव जीवन आशा, तुम्हारे उन विचारों में नए जीवन की आशा है। और स्पृहालाद, और स्पृहा मन होता है प्रेम, आह्लाद मन होता है प्रसन्नता यानी आनंद, यानी आनंद और प्रेम, आनंद प्रेम और आशा इसे कह सकते हैं। आनंद प्रेम और आशा इस नए जीवन में तुम ला दिए हो, ठीक है ना। वही आनंद प्रेम और आशा जो है ये रंग बिरंगा खद्दर का क्या है, सूत है। आगे देखिए, मानवीय कला के सूत्रधार हरलिया यंत्र कौशल प्रवाद। कहते हैं हे बापू तुम मानवीय कला के सूत्रधार हो, वास्तव में मानवता क्या है, तुम इस मानवता की कला के क्या हो, सूत्रधार हो। हरलिया यंत्र कौशल प्रवाद, और जब यंत्रों का आविष्कार हुआ तो तुम इसके प्रवाद, प्रवाद माने दुख, तुम यंत्रों के आविष्कार से जो एक दुख उत्पन्न हुआ उसके कौशल को तुम क्या कर लिए हो, हर लिए हो। कहने का तात्पर्य है कि जब नए नए यंत्र का आविष्कार हुआ तो लोगों को लगा कि अब रोजगार छिन जाएगा, अब सब लोग भूखमरी के कगार पर आ जाएँगे। लेकिन बापू ने कहा नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, तुम एक लघु कुटीर उद्योग धंधा अपनाओ, यानी स्वयं कुछ ऐसा कार्य करो जो तुम आत्मनिर्भर हो सको। इसीलिए बापू ने चरखा से सूत काट करके पूरे देश को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयत्न किया। तो उस तरह का प्रेरणा दे करके और कहे कि उस, उससे तुमको घबराने की आवश्यकता नहीं है, अगर यंत्र का आविष्कार हो रहा है तो बेकारी के कगार पर हम लोग नहीं पहुँचने वाले हैं। हम लोग खुद अपना, अपने मतलब पैर पर खड़े होंगे और खुद का एक अपना लघु उद्योग स्थापित करेंगे। ऐसा उन्होंने किया। तो ऐसा करके जो है कि यंत्र के कौशल के प्रवाद को क्या कर लिया, हर लिया। आगे देखिए, साम्राज्यवाद था कंस वंदिनी मानवता, पशुबलाक्रांत श्रृंखला दास प्रहरी बहु निर्मम शासन पद भक्ति शक्ति भ्रांत, कारागृह में दे दिव्य जन्म, मानव आत्मा को मुक्तिकांत, जनशोषण की बढ़ती जमुना तुमने की नत, नत पद प्रणत शांत। आगे देखिए, कहते हैं साम्राज्यवाद था कंस, ये साम्राज्यवाद जो है ना, जो साम्राज्यवाद जो था ना, यह यह कंस के रूप में था। साम्राज्यवाद मतलब अंग्रेजों का शासन, अंग्रेजी शासन जो था वह कंस के रूप में था। बंदिनी मानवता, जिसमें मानवता बंदिनी बनाई गई थी कि कारागार में, कंस के कारागार में देवकी बंदिनी बनाई गई थी। तो कह रहे हैं कि साम्राज्य के कारागार में मानवता बंदिनी बनाई गई थी। पशु बलाक्रांत, जिस तरह कंस के अंदर मतलब पशु, मतलब पशुवत पशु प्रवृत्ति थी, पशु बल से आक्रांत, पशु बलाक्रांत मतलब पशु बल से आक्रांत, मतलब ये शक्ति तो थी लेकिन शक्तियां कैसी थी, पार्श्विक शक्तियां थीं। वह लोगों के कल्याण के लिए शक्ति का उपयोग नहीं करते थे, वह लोगों पर अत्याचार के लिए शक्ति का उपयोग करते थे। वही शक्ति जो है कि पशुवत शक्ति हो जाती है, ठीक है ना। तो कहते हैं कि उस समय, जिस समय कंस के अंदर पशुवत शक्ति थी, उसी तरह से पशुवत शक्ति जो कि साम्राज्यवाद के अंतर भी थी और उसके माध्यम से जो है कि वह अपनी शक्ति का दुरुपयोग करके और मानवता को बंदी बना दिया था। आगे देखिए, श्रृंखला दास्ता प्रहरी बहु, कह रहे हैं कि श्रृंखला दास्ता प्रहरी, दास्ता जो थी, दास्ता की जो श्रृंखला थी, दास्ता की जो जो बेड़ियाँ थीं, वह उसकी प्रहरी के रूप में काम कर रही थी। जिस तरह से कंस के जेल में प्रहरी थे ना, तो जो दास्ता की बेड़ियाँ थी यह प्रहरी के रूप में थी। सब एक में रूप रूप साम्य दिया गया। बात समझने का प्रयत्न करेंगे आप। उस समय से यानी कंस के कारागार में जो जो चीज़ें थीं, जो बंदी बनाए गए थे, जो चीज़ थे, उसका एक रूप साम्य दिया गया है। निर्मम शासन पद शक्ति भ्रांत, और जो शासन था, शासन का जो पद था, शासन की जो सत्ता थी, अपनी शक्ति से भ्रमित होकर के निर्मम हो गया था। माने उसके अंदर शक्ति हो गई थी और शक्ति के भ्रम में कि मतलब ये शक्ति, ये हम इसी तरह से हमें हमेशा अजेय रहेंगे, इस भ्रम में जो है वह क्या हो गया था, निर्ममता पूर्वक कार्य करता था लोगों के ऊपर, लोगों पर अत्याचार करता था। यानी उस समय का शासन जो है अत्याचारी शासन था और अपनी शक्ति से भ्रमित था वो। आगे देखिए, कारागृह में दे दिव्य जन्म, मानव आत्मा को मुक्त कांत करें। उस समय ऐसी परिस्थितियों में क्या हुआ, कारागार में भगवान कृष्ण का जन्म हुआ और उसके बाद से उन्होंने कंस का वध करके उस समय मानवता की स्थापना किया। तो कह रहे हैं उसी तरह से कारागृह में दे दिव्य जन्म, तुम उस ऐसे कारागार में जहां ये मानवता बं, बंदी बनाई गई है, ऐसे कारागार में जो है तुम अपने सत्य और अहिंसा को मतलब जन्म दिया, दिव्य जन्म दिया। कैसा दिव्य जन्म? सत्य और अहिंसा के अस्त्र को तुमने जन्म दिया और मानव आत्मा को मुक्त, जिससे मानव की आत्मा क्या हुई, मुक्त हो गई। कांत जन शोषण की बढ़ती जमुना, और जन शोषण की कांत मन होता है चमक, ठीक है ना, आप समझते हैं।
तेज कह सकते हैं, तेज चमक। तो मानवता की आत्मा को तेज माने ओज से भर दिया और उसको मुक्त कर दिया, इसका तात्पर्य हुआ। जन शोषण की बढ़ती जमुना, और जन शोषण रूपी जो यमुना बढ़ रही थी, तुमने की नत पद प्रणत शांत। अब यहाँ भाव साम्य देखिएगा क्या है। जब वसुदेव नवजात श्री कृष्ण को लेकर जब यमुना पार कर रहे थे, यमुना का वेग बढ़ रहा था, तो कृष्ण ने क्या किया, लगा दिया और उस उन करके फिर शांत। जन शोषण रूपी यमुना, कहीं कोई दिक्कत होगा तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। माने जन शोषण रूपी जो बाढ़ आ रही थी, ठीक है ना, इस जन शोषण रूपी बाढ़ को तुमने कैसे नत किया, कैसे समाप्त किया, कैसे झुका दिया? अपने पद प्रणत शांत, माने अपने सत्य और अहिंसा रूपी पद से, चरण चरण से, ठीक है ना, सत्य और अहिंसा रूपी चरण से स्पर्श कराकर उसको जन शोषण को तुमने क्या कर दिया, शांत कर दिया। ठीक है, कहीं कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते चलिए। कारा थी संस्कृत विगत भित्ति, बहुधर्म जाति गति रूप नाम, बंदी जग जीवन भू विभक्त, विज्ञान मूढ़ जन प्रकृति काम, आए तो मुक्त पुरुष कहने, मिथ्या जड़ बंधन सत्य राम, ना नृत जयति सत्य मा, मा भय, जय ज्ञान ज्योति तुमको प्रणाम। बहुत अच्छी पंक्ति है यहाँ देखिए। पंत जी कहते हैं कारा थी संस्कृत विगत, कह रहे जो विगत संस्कृत थी वह क्या थी, एक कारागार के समान थी, जेल के समान थी। जो पिछली संस्कृत थी, आज़ादी के पहले की जो संस्कृत थी वह क्या थी, कारागार के थी। भित्ति बहु, और भित्ति माने होता है दीवार, वह विभिन्न प्रकार के दीवारों से घिरी हुई थी वह कारागार। वह कारागार, कारागार में दीवार बन, हो, बनते हैं ना, जेल में, जेल के दीवार होते हैं, मान लीजिए चार दीवार होते हैं तभी तो कारागार बनता है। तो कह रहे हैं कि उस कारागार का दीवार क्या था, धर्म, जाति, गति, रूप और नाम। जैसे रंग रूप, ठीक है ना, गोरा काला, नाम, नाम से भी, जिसे नाम से पता चले कौन हिंदू है, कौन मुस्लिम है, कौन सिख है, कौन ईसाई है, तो नाम रूपी ये क्या नाम है दीवार, गति रूपी दीवार, जाति रूपी दीवार, धर्म रूपी दीवार, ये चारों तरफ जो है कि इन दीवारों से घिरा हुआ वो उस समय की विगत संस्कृति थी, उससे, उससे कारागार बनाया गया था। आगे देखिए, बंदी जग जीवन, संसार के सभी लोग क्या थे उसमें बंदी थे। जग जीवन, पूरा संसार का जीवन उस कारागार में क्या था, बंदी था, बंदी बनाया गया था। मैंने पूरा संसार जो है गुलामी का दंश झेल रहा था, गुलामी में जी रहा था। भू विभक्त, और ये धरती बट गई थी, छोटे छोटे टुकड़ों में बट गई थी, छोटे छोटे रियासतों में बट गई थी। सब लोग केवल धरती के लिए यानी विजय प्राप्त करने के लिए, भूमि को जीतने के लिए एक दूसरे को मार काट रहे थे।
विज्ञान मूढ़, उस समय का विज्ञान भी मूढ़ हो चुका था, मूढ़ माने मूर्ख, उस समय का विज्ञान भी मूर्ख, मूर्खता का कार्य कर रहा था। विज्ञान का आविष्कार होना चाहिए मानवता के कल्याण के लिए, लेकिन आज का विज्ञान का आविष्कार हो रहा है मानवता के विनाश के लिए। यहाँ वही बात बता रहे हैं, विज्ञान जो क्या था, मूढ़ हो चुका था। जन प्रकृति काम, और जन की प्रकृति जो है, लोगों का स्वभाव, प्रकृति में होता स्वभाव, लोगों का स्वभाव जो है काम, कामना से युक्त हो गया था, मतलब लालच, लालची प्रवृत्ति के हो गए थे। माने संसार के सभी लोग, लोगों का स्वभाव जो है कि लालची हो गया था, सब लोग अपने अपने स्वार्थ में जी रहे थे। आए तुम मुक्त पुरुष, कहते हैं, लेकिन ऐसे समय में तुम मुक्त पुरुष बन करके आए। तुम इस दासता के जीवन को समाप्त करने के लिए, इस वेड़ियों को काटने के लिए तुम मुक्त पुरुष के रूप में आए और यह कहने के लिए आए, मिथ्या जड़ बंधन सत्य राम। कहते हैं तुम यह संदेश दिए कि अरे यार, तुम जिस जग को जीतना चाहते हो, तुम जिस संसार को जीतना चाहते हो, तुम जिस भूभाग को जीतना चाहते हो, तुम जिस राज्य को जीतना चाहते हो, यह क्या है? मिथ्या है, जड़ है, ये जड़ का बंधन है, ये मूर्खता का बंधन है, ये मिथ्या है, ये झूठ है। सत्य केवल एक ही चीज है और वह क्या है? राम। राम माने ईश्वर, माने केवल ईश्वर ही सत्य है। इसके अलावा संसार में जिस चीज़ के लिए तुम मार काट कर रहे हो, जिस चीज़ के लिए तुम अत्याचार कर रहे हो, वह सब का सब मिथ्या है, झूठा है या नष्ट होने वाला है। आगे देखिए, ना नृत जयति सत्यम मा मा भय, ना न धन अनृत, न माने नहीं, अनृत माने झूठ, ठीक है ना। नृत और अनृत, अनृत में झूठ, अनृत माने होता सत्य, न माने नहीं, अनृत में झूठ, माने झूठ का विजय नहीं प्राप्त हो सकता है, सत्य मा भय, केवल सत्य की ही जीत हो सकती है। कहते हैं तुमने एक ऐसा संदेश प्रतिपादित किया कि सत्य की ही विजय हमेशा हो सकती है, झूठ का विजय कभी भी नहीं हो सकता है। जय ज्ञान ज्योति तुमको प्रणाम। कहते हैं हे बापू, तुम ज्ञान की ज्योति हो, तुम्हारा जयकार हो, तुम्हारा जयगान हो, मैं तुम्हारा जयकार करता हूँ, मैं तुम्हारा जयगान करता हूँ और मैं तुमको प्रणाम करता हूँ। क्लियर हो गया ना? तो चलिए इस तरह से आपका ये पूरा का पूरा कंप्लीट हुआ। इसके पहले आप नौका विहार तो पढ़ ही चुके हैं और भी इसके पहले बहुत सारे वीडियो पढ़ चुके हैं। अगर कहीं कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके आप पूछ लीजिएगा। और अंत में इतना ही मैं कहूँगा, इतना ही आपसे गुजारिश है कि बस केवल अगर आप नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आ रहा हो तो, नहीं पसंद आ रहा हो तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन अगर पसंद आ रहा हो, मेरा पढ़ाई समझ में आ रहा हो, मेरा परिश्रम आपको भा रहा हो, तो क्या करेंगे आप इसको लाइक कर लीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। चलिए फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।